हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने ही channel true smile in gardening में। फ्रेंड्स, मैं हूँ ममता शर्मा, आपकी गार्डनर दोस्त। मैं आपके लिए न्यू न्यू इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आती रहती हूँ। सो जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। सो स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। फ्रेंड्स, हम सभी ने विंटर्स के प्लांट अपने गार्डन में लगा रखे हैं, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी कर रहे हैं, बर्ड्स भी ब्लूम हो रही है, बहुत सुंदर लुक भी दे रहे हैं, लेकिन इन सब के बावजूद हमारे गार्डन में कुछ ना कुछ प्लांट्स पर प्रॉब्लम भी आ रही हैं। जैसे कि बहुत ज़्यादा सर्दी शुरू हो गई है तो प्लांट्स पर फंगस का भी अटैक हो सकता है, माइट्स भी अटैक कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरा गुलदाउदी का प्लांट है, इसकी लीव्स पर देखिए छोटे-छोटे से डॉट्स से आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये देखिए दिख रहे हैं जैसे मेरे प्लांट पे हो रहा है। और जबकि मैं समय-समय पर पेस्टिसाइड का स्प्रे करती रहती हूँ, नीम स्प्रे करती रहती हूँ, लेकिन इसके बावजूद भी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि उसका कारण है अच्छे से सनलाइट नहीं मिल पा रही है, क्योंकि धूप कम निकल रही है, सर्दी का सीज़न चल रहा है, रात को और सुबह में बहुत ज़्यादा कोहरा रहता है, ओस भी पड़ती है, जो कि कहीं ना कहीं हमारे प्लांट्स को नुकसान पहुंचाते हैं। क्योंकि जब इनके लीव्स पर ये बर्फीला पानी जमा रह जाता है ओस पड़ने के कारण और अच्छे से धूप प्रॉपर नहीं मिल पाती है तो फंगस की प्रॉब्लम आ जाती है। इसी तरह से ये देखिए मेरा डहेलिया का प्लांट है जिसको मैंने सीड से लगाया था। इसकी लीव्स देखिए, इस पर लीफ माइनर का अटैक हो गया है। फंगस की वजह से ही होता है, प्रॉपर सनलाइट ना मिले प्लांट्स को तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगी ही। ये लीव्स इसकी हेल्दी है, देखिए यहाँ पर फंगस का अटैक है, मैं ये दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से फेडेड होने लगा है इसका ये पत्ता और यहीं से पूरा धीरे धीरे फेड होके ये पीला पड़ के गिर जाएगा। ये देखिए लीव्स पर ये वाइट वाइट सा साइन दिख रहा होगा, ये लीफ माइनर का अटैक है। जब लीफ माइनर आपके प्लांट पर अटैक करता है तो अपना साइन छोड़ जाता है और इसके पत्ते के पीछे भी बहुत सारे छोटे-छोटे माइट्स चिपक जाते हैं जो कि धीरे-धीरे आपके प्लांट की जो लीव्स है उसका रस चूसने लगते हैं, आपका पत्ता फेडेड होने लगता है और वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाता है। ये देखिए मेरा गुलाब है, इस पर भी पहले प्रॉब्लम थी लेकिन अब ठीक है, लेकिन आगे कोई प्रॉब्लम ना आए इसके लिए क्या करना चाहिए कि मेरा प्लांट हेल्दी भी रहे, किसी तरह के माइट्स का अटैक भी ना हो और ठीक भी रहे। ये मेरा गुलदाउदी का प्लांट है और ये मेरा डहेलिया है। ये विंटर्स के जो प्लांट हैं इन पे जब फ्लावरिंग होने वाली होती है या हो रही होती है ऐसे समय में तो आपके प्लांट पर अटैक होगा, तो आपको केयर ज़्यादा करनी है। ये देखिए ये इसके लीव्स किस तरह से येलो हो रही है और धीरे-धीरे पूरी येलो हो जाएगी और फिर ये लीव्स गिर जाएगी। ये सब फंगस के कारण प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर हम अपने प्लांट्स में पानी ज़्यादा दें तो नमी बनी रहेगी और नमी बनी रहेगी तो सर्दी के मौसम में जल्दी से फंगस लगने का भी डर बना रहता है। मैं तो अपने प्लांट्स में तीन से चार दिन या कई बार चार से पाँच दिन में पानी दे रही हूँ। तो रात को जो ओस पड़ती है ना, उसकी वजह से हमारे प्लांटों पर नमी बनी रहती है। मिट्टी का सरफेस अच्छे से सूख तो पाता नहीं है, लेकिन जो ओस के कारण नम हो जाता है और नीचे की मिट्टी में तो वैसे भी नमी होती है, इस वजह से पानी मैं जल्दी नहीं देती हूँ। जब अच्छे से मिट्टी ड्राई हो जाए जब भी मैं पानी देती हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी ये प्रॉब्लम दिख रही है तो इसका ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। वैसे तो डहेलिया पर और गुलदाउदी के प्लांट पर कोई ज़्यादा खास प्रॉब्लम नहीं आती है, लेकिन आपको फंगस की वजह से इसकी लीव्स पीली दिखाई दे सकती है, इसकी पत्तियों पे काले डॉट डॉट से दिखाई दे सकते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो उन पत्तियों को रिमूव तुरंत कर देना चाहिए ताकि दूसरे प्लांटों को ये प्रॉब्लम ना आए। और प्लांट को वॉश ज़रूर करना चाहिए ताकि जो माइट्स लगे हों वो छूट जाएँ। ये देखो मेरा दूसरा प्लांट है, इसी प्लांट के साथ रखा हुआ था तो हो सकता है इस पर भी थोड़ी प्रॉब्लम रही हो। ये मेरा बरबीना है, ये तो मेरा बिल्कुल हेल्दी लग रहा है, इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे से चल रहा है। तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आपके घर में कोई भी फंगीसाइड हो, साफ सबके घर में रहता है, तो आप एक चम्मच साफ एक लीटर पानी में लेकर अपने प्लांट्स पर स्प्रे कर सकते हैं। पंद्रह दिन में एक बार करते रहिए, क्योंकि सर्दी का समय है तो इस पर बहुत सारे माइट्स आते रहते हैं। इन माइट्स और फंगस से घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर पर ही बहुत अच्छा और ताकतवर पेस्टिसाइड बना सकते हैं, जो कि कुछ चीज़ों से मिलकर बनता है और सबके घरों में आसानी से मिल भी जाता है। आपको कुछ भी खरीद के लाने की ज़रूरत नहीं है। नीम में वैसे भी एंटीबायोटिक कंपोनेंट्स ढेर सारे होते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। सो नीम बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड है जो कि हमारे प्लांट्स पर बहुत अच्छा काम करता है और हमारे आसपास कहीं ना कहीं लगा भी मिल जाता है, तो बहुत आसानी से आपको ये मिल भी जाएगा, जिससे आप उसकी लीव्स लेकर घर में ही पेस्टिसाइड बना सकते हैं। इस तरह से सारी लीव्स जग में डाल लीजिए क्योंकि इसको पीसना है। अब कुछ और चीज़ ऐड करेंगे, जैसे ये मैंने प्याज और लहसुन लिया है, दोनों एक एक पीस लेना है। दोनों ही बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड का काम करते हैं। इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ रहती है, इसको छीलने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट हम इस तरह से इसकी कलियों को अलग करके बिना छिलका उतारे ही इसमें डाल देंगे। इस तरह से सारे तोड़ के डाल देंगे और उसके बाद हम प्याज को भी इस तरह से कट करके डाल देंगे। इसकी भी छिलके उतारने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि छिलके अगर उतार देंगे तो इसकी जो पोषक तत्व हैं वो निकल जाएँगे। तो हम डायरेक्ट ही इस तरह से डाल देंगे, क्योंकि हमें पेस्टिसाइड बनाना है और उसके बाद छानना भी है, तो ये सब कुछ जो भी रह भी जाएगा वो निकल जाएगा। उसके बाद ये मैंने एलोवेरा लिया है। एलोवेरा मेरे पास छोटा था तो मैंने तीन पीस लिए हैं, आप इस तरह से ले सकते हैं। इसको डायरेक्ट ही छोटे-छोटे पीस बनाकर हम जग में डाल देंगे। आप ये सोच रहे होंगे मैंने एलोवेरा क्यों लिया है, तो एलोवेरा इसलिए लिया है कि एलोवेरा ऐसा प्लांट है जहाँ भी लगा रहता है तो इसके आसपास भी कोई भी माइट्स अटैक नहीं करते। अब इन सारी चीज़ों को पीस लेंगे और इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी भी मिला लें ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। हल्दी पाउडर इसलिए ऐड करना है क्योंकि हल्दी बहुत ही अच्छा एंटी फंगल का काम करती है तो प्लांट्स पर बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट रहता है। तो इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद ये सारे मिक्सचर को छान लेंगे। किसी चम्मच की मदद से अच्छे से ये मिक्सचर को छान लें क्योंकि ये गाढ़ा है, इतनी आसानी से नहीं निकलता है तो थोड़ा सा प्रेस करना पड़ेगा। इस तरह से हिला हिला कर इसको छान लें और जो भी लिक्विड निकलेगा बहुत ही हमारे काम का है और जो ऊपर ये रह जाएगा बचा हुआ, ये भी वेस्ट नहीं है। जब भी हम किसी भी प्लांट की मिट्टी बनाएँगे उसमें इसको ऐड कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो इस तरह से ये हम सारा मिक्सचर छान लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया और पावरफुल पेस्टिसाइड बनकर तैयार हुआ है क्योंकि ये पूरा ऑर्गेनिक है, इसमें कोई भी केमिकल हमने ऐड नहीं किया है, सब कुछ नेचुरल है। तो बहुत ही बढ़िया ये हमारे प्लांट्स पर काम करता है, कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। आप इनको फलों के, फूलों के और सब्जियों के प्लांट्स पर स्प्रे कर सकते हैं क्योंकि पूरे ऑर्गेनिक हैं, कोई नुकसान नहीं है। फलों के प्लांट्स पर आप स्प्रे करते हैं तो बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में आपके फल लगेंगे। सब्जियों पर अगर स्प्रे करते हैं तो बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में सब्जियां लगेंगी और अगर फूलों के प्लांट पर इसका स्प्रे करते हैं तो बहुत ही हैवी फ्लावरिंग होती है। तो इसका रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग रहता है, आप ट्राई ज़रूर करें और इसको एक बार बनाकर देखें, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है। इस मिक्सचर को हम पंद्रह दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं क्योंकि जब बना रहे हैं तो हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा भी बन जाता है, तो ज़्यादा बन जाए कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपको अपने प्लांट्स पर इस्तेमाल करना है इस्तेमाल कर लीजिए और बाकी का बचा हुआ आप स्टोर करके रख दीजिए। जब भी आपको दोबारा अपने प्लांट्स पर इस्तेमाल करना हो तो इसको डाइल्यूट करके इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल ख़राब होने वाला ये मिक्सचर नहीं है। अब ये मिक्सचर मैंने छान कर अलग कर लिया है। अब एक मग्गे में पानी लेंगे और इस मिक्सचर को इसमें डालेंगे। कम से कम तीन से चार चम्मच इसमें मिक्सचर डालना है और किसी चीज़ से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि ये मिक्सचर सारा पानी में मिक्स हो जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको प्लांट में देंगे। प्लांट की मिट्टी में डाल दें और बाकी का हम इसकी लीव्स पर इस तरह से डाल देंगे। वैसे आप इसको स्प्रे करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। मेरे पास ये कोलिन का एक बॉटल है जिसमें इसको भर रही हूँ और प्लांट्स की लीव्स पर अच्छे से स्प्रे करूँगी ताकि जहाँ कहीं भी प्लांट की लीव्स में माइट्स छिपे बैठे हों वो सारे के सारे मर जाएं। तो इस तरह से हम अपने प्लांट को हेल्दी बना सकते हैं और बीमारियों से बचा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड अपने घर पर ही बनाइए और अपने प्लांट्स को दीजिए, क्योंकि आप द्वारा बनाया हुआ जो पेस्टिसाइड है वो आपके प्लांट के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। सो फ्रेंड्स, ये मेरा घर पर बनाया हुआ पेस्टिसाइड कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.